आज हम करेंगे चैप्टर फाइफ वक्सिट थ्री क्लास सिक्स मैट्स क्वेश्चन नमबर टू, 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 तो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो जाके कर लिजे क्योंकि सारे वक्सिट के वीडियोज मेरे चैनल पे अबलेबल हैं आपको जो भी वक्सिट करना है उसके वीडियोज मिल जाएंगे तो चलिए क्वेश्चन नमबर टू करते हैं मतलब एक सापकीपर पंदर रुपे में 30 चोकलेट बार खरीटता है हर चोकलेट बार का कीवत है 15 रुपे और 30 चोकलेट खरीटता है एक चोकलेट का 15 रुपेs and sold all them for रुपेs 525 और सारे चोकलेट को 30 चोकलेट को 525 रुपेs में बेच देता है find the profit percent he made देखते हैं हमें बताना है कि profit percent कितना है चलिए सबसे पहला है price of 30 चोकलेट बार तो 1 चोकलेट का 15 रुपेस तो 30 चोकलेट का 50 into 30 450 रूटीज, CP of chocolate सब कितना हो गया, 450, और selling price क्या था, 525, तो profit निकालने के लिए, SP-CP, 525-450, तो यह हो जाएगा, 75 रूटीज प्रॉटीज, अब profit percent निकालना है, तो profit percent का formula होता है, profit by CP in 200, profit है 75, CP है 450, इन 200, 10 से 10 cancel, 59 जा 45, 525 जा 10, 33 जा 9, 32 जा 6, 35 जा 25, अब 25 जा 50, और नीचे 3, अब देखिए, इसे रॉटाफ में करते हैं, 50, 3 से 50 को divide करते हैं, 3 जा 3, 20, 36 जा 18, ये 2, ये होगा, 16 होल, 2 by 3, 16 होल, 2 by 3 percent profit, ये होगा answer, next question number 3 देखते हैं, तो देखिए, एक आदमी है, जो कि 900 रुपे में एक रेडियो खरीटा है, और 972 रुपे में उसे बेच देता है, तो हम profit कब होगा, जब SP CP से बड़ा हो, और loss कब होगा, जब CP SP से बड़ा हो, तो यहाँ पे CP क्या है, 900, SP क्या है, 972, तो SP CP से बड़ा है, यानि profit होगा, प्रॉफिट निकालने के लिए, SP माइनस CP, 972 माइनस 900, यह होगा, 72, profit percent निकालने के लिए क्या करेंगे, profit by CP into 100, profit क्या है, 72, CP है 900 into 100, 20 से 20, cancel, 9 बंजा 9, 98, 72, यह हो जाएगा, 8% profit, answer, question number 4 देखते हैं, Mr. Gupta purchase a house for Rs. 250,000 and spends Rs. 50,000 on repairs, if he sells it for Rs. 4,000, find his gain percent, तो Mr. Gupta क्या करते हैं, एक house खरीते हैं, धाई लाग का और फिर 50,000 उसको repair करने में खर्च करते हैं, तो चलिए इदर मैं यहाँ आप question लिख देता हूँ, तो उनका, हमें बताना है कि, उनका profit percent कितना है, या gain percent, profit gain same होता है, तो cost of house कितना था, 5,000, repairing में कितने खर्च किये, पचास अजार, तो total CP क्या हो जाएगा, repairing plus post, तो total CP इन दोनों को add करेंगे, तो हो जाएगा, 3,000, अब SP है 4,000, और CP है 3,000, तो profit होगा, तो profit निकालने के लिए, SP minus CP, 4,000, minus 3,000, यह हो जाएगा, 1,000, चलिए, profit percent निकालने के लिए, profit by CP into 100, profit है 1,00, और CP क्या है, 3,00, into 100, तो 5,0 से इधर 5,0 cancel, 100 into 100 by 3, इसे राफ में करते हैं, 3 divided by 100, 3,339, 10,339, 1, यह हो जाएगा, 33 whole 1 by 3% profit, तो हो गया, एंसर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास जरूर सेयर कर दीजिएगा, थैंक्स पो वाचिंग,